गुजरात के सूरत में पांच मंजिला इमारत ढह गई। हादसे में सात लोगों की मौत हो गई है। मृतकों में पांच लोग Madhya Pradesh के सीधी जिले के हैं। आपको बता दें कि जो पांच लोग मृतक हुए हैं उनमें सीधी जिले, विंध्य के सीधी जिले के लोग शामिल हैं। एक महिला गंभीर रूप से घायल है। एनडीआरएफ की टीम रेस्क्यू में जुटी है। अभी मलबा हटाने का काम भी चल रहा है। हादसा शनिवार दोपहर में सूरत शहर के इंडस्ट्रियल एरिया में हुआ। रेस्क्यू में जुटी टीम को रविवार सुबह तक सात लोगों के शव मिल चुके हैं। बिल्डिंग 2017 में ही बनी थी। सिर्फ सात साल में ही पूरी की पूरी बिल्डिंग ढह जाने से इसके निर्माण की गुणवत्ता का अंदाजा आसानी से लगाया जा सकता है। सीधी के सांसद डॉक्टर राजेश मिश्रा ने सूरत सांसद मुकेश दलाल से बात की है। उन्होंने सभी शवों को सीधी पहुंचाने के लिए उनसे आग्रह किया है। शनिवार रात नौ बजकर दस मिनट पर पहला शव निकाला गया। इसके बाद दूसरा शव ग्यारह बजकर पचास मिनट पर, तीसरा चार बजे और चौथा साढ़े चार बजे, चार बजकर पैंतालीस मिनट पर एक साथ तीन शव निकाले गए। अब भी बिल्डिंग का मलबा हटाने का काम चल रहा है। आशंका है कि मलबे में दो तीन लोग और दबे हो सकते हैं। हादसे में जान गंवाने वालों में सीधी के पांच लोगों में दो सगे भाई थे। ये सभी मझौली थाना क्षेत्र के परासी और दियाडोल गांव के रहने वाले थे। सूरत मजदूरी करने गए थे। हादसे में जान गंवाने वालों के नाम अनमोल शालीग्राम, शिवपूजन शोखीलाल केवट, परवेज शोखीलाल केवट, लालजी बम्भोली केवट, अभिषेक केवट, ब्रिजेश हीरालाल गोंड और हीरामणि बम्भोली केवट हैं। हादसे में घायल कशिश शर्मा को अस्पताल में भर्ती कराया गया है। इमारत में रहने वाले शुभम ने बताया कि उनका सत्रह साल का छोटा भाई साहिल है। हादसे के दौरान वह कमरे में ही था। पूरी बिल्डिंग के दो फ्लोर ही भरे हुए थे। फर्स्ट और सेकंड फ्लोर पर ही लोग रहते थे। नीचे दो रूम और उसके ऊपर छह रूम में लोग रहते थे। शुभम ने बताया कि बाकी के फ्लोर खाली थे। हर एक रूम में कम से कम पांच लोग तो रहते थे। इस तरह दोनों फ्लोर में बीस से पच्चीस लोग रहते थे। मेरे बगल में एक कमरा था जिसमें एक आंटी रहती थी। वे चार दिन पहले ही अपने भाई के साथ यहाँ रहने आई थी। वहीं हादसा होने के बाद पूरे सीधी जिले में कोहराम मचा हुआ है। बहुत बहुत धन्यवाद। मेरा नाम स्वाति और आप देखते रहिए Vindhya Times.